हेलो ट्रेडर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जो कि हमारा चैनल का बेल आइकन है, उसको भी आप प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप चाहो तो हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार ज़रूर से चेक कर सकते हो। इनमें मैंने आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक शेयर किए हैं, तो इन वीडियोस को भी आप जाकर के एक बार चेक कर सकते हो। आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं adani wilmar के स्टॉक को। तो दोस्तों, अगर आपके पास ये स्टॉक है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बता दीजिएगा कि आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक कितने प्राइस पर आपने बाई करके रखा हुआ है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की आज के दिन आपको इस स्टॉक के अंदर लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल गया है। अगर हम 52 वीक के हाई की बात करें तो स्टॉक में हमने 878 रुपये का 52 वीक का हाई देखा है और स्टॉक वहाँ से अभी 690 रुपये पर ट्रेड कर रहा है। आज के दिन आपने जैसे कि देखा होगा कि स्टॉक में कुछ समय के लिए लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिला, लेकिन फिर एक बाइंग हमें यहाँ पर देखने को मिली और स्टॉक में फिर से ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई। तो अब जैसे कि आपको पता ही है कि स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी तेज़ी से ऊपर जा चुका है, तो इस तरह के स्टॉक्स में जब सर्किट लगना स्टार्ट होता है तो आपको निकलने का मौका नहीं मिलता है। तो अब इस तरह के सर्किट क्या आपको लगातार देखने को मिलने वाले हैं, या दोस्तों आपको अपने प्रॉफिट्स को इस स्टॉक के अंदर से बुक करके निकलने का समय आ चुका है। इन सारी चीज़ों पर हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं थोड़ी टेक्निकल एनालिसिस की तरफ, जिसमें हम लोग सबसे पहले टिकर टेप की वेबसाइट पर आ जाते हैं और यहाँ पर कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो वो आपको अच्छी देखने को नहीं मिल रही है। कंपनी का जो करंट प्राइस है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि आप जानते हो कि स्टॉक के अंदर लगातार सर्किट लगते हुए आपको ऊपर जाते हुए देखने को मिला था। स्टॉक का भी करंट प्राइस 690 रुपए पर चल रहा है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट्स की बात करें तो यहाँ पर कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। वहीं एंट्री पॉइंट की बात करें तो टिकर टेप के अकॉर्डिंग स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है, तो यहाँ पर आप बाइंग पोजीशन बना सकते हो। लेकिन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि स्टॉक अभी ASM GSM list में देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों जो लोग पहली बार adani wilmar का नाम सुन रहे हैं तो उनको मैं बता दूं कि ये FMCG sector का एक स्टॉक है, लार्ज कैप कंपनी है, छोटी मोटी कंपनी नहीं है। लेकिन अगर रिस्क की बात करें तो ये ऑलमोस्ट 4 टाइम्स निफ्टी से वॉलेटाइल है। अगर निफ्टी 1 से 2% भी ऊपर नीचे होता है तो इस स्टॉक के अंदर आपको ऑलमोस्ट 4 से 5% का ऊपर और नीचे का सर्किट लगते हुए देखने को मिल जाता है। जैसे कि आज के दिन भी आपने देखा है कि आज के दिन जो आपको स्टॉक के अंदर मोमेंटम देखने को मिला वो ऑलमोस्ट 5% का सर्किट लगते हुए देखने को मिल गया। अब हम लोग कंपनी के बारे में थोड़ी सी फंडामेंटल्स को डिस्कस करके डायरेक्टली हम लोग चलेंगे चार्ट्स पर। अब फंडामेंटल्स की बात करें तो करंट प्राइस की बात करें तो ये 690 पर आपको देखने को मिल रहा है। मार्केट कैप लगभग लगभग 90,000 करोड़ का कंपनी को आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी के ऊपर कर्जे की बात करें, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कंपनी के ऊपर कर्जा। और अदानी की जितनी भी कंपनीज है, आप अगर उनके डेप्ट को चेक करोगे तो उनके ऊपर डेप्ट बहुत ज़्यादा है। वहीं अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट केवल 811 करोड़ का है वहीं कंपनी के ऊपर डेप्ट की बात करें तो 2626 करोड़ का डेप्ट है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो 6 रुपए का देखने को मिल रहा है। और प्रमोटर होल्डिंग सबसे मेन इंपॉर्टेंस जो रखती है वो प्रमोटर की होल्डिंग रखती है, जो कि आप देख रहे हो ऑलमोस्ट आपको 88% की प्रमोटर होल्डिंग इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों एक नजर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न पर भी डाल लेते हैं। यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग तो मैंने आपको बता दी कि हमने 88% की देख रहे हैं हम लोग, और ये प्रमोटर की होल्डिंग हम लोग जब से कंपनी लिस्ट हुई है तभी से हम लोग देख रहे हैं। वहीं दोस्तों अगर हम FIs DIs की होल्डिंग की बात करें तो FIs की होल्डिंग मार्च के क्वार्टर में 2% की हुआ करती थी, जो कि अब घट करके 1.5% की हो चुकी है। लेकिन इसके अंदर असली होल्डिंग जो बढ़ रही है वो बढ़ रही है पब्लिक की, जिसकी वजह से ये स्टॉक कंटिन्यूअसली आप ऊपर जाते हुए देख रहे हो। एक चीज ध्यान रखिएगा कि प्रमोटर अपना पैसा जिस दिन इस स्टॉक के अंदर से निकालना स्टार्ट करेंगे, आपको सिर्फ और सिर्फ इस स्टॉक के अंदर लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिलेगा और उस समय आप इस स्टॉक से एग्जिट नहीं प्लान कर पाओगे। तो इसलिए अपने प्रॉफिट्स को टाइमली बुक करते रहना इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग चलते हैं चार्ट्स पे। अब दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो हम लोग adani wilmar के डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर आ चुके हैं। ये चार्ट मैं आपके साथ बहुत पहले से शेयर करता हुआ आ रहा हूँ। ऑलमोस्ट आपको ये चार्ट में मैंने 340 रुपये का लेवल भी बताया था और आपको ये भी बताया था कि 400 रुपये के ऊपर ये स्टॉक एक शानदार रैली दिखाने वाला है। बहुत पहले के समय की बात है, आप चाहो तो हमारे चैनल पर वो वीडियो सर्च करके देख सकते हो और जो पुराने सब्सक्राइबर है उन्होंने ऑलरेडी वो वीडियो देखी भी होगी। ये वो पोजीशन है जहां पर हमने पोजीशंस बनाई थी और मैं सच बताऊं, मैं तो अपनी पोजीशन बहुत पहले इस स्टॉक में से बुक कर चुका हूं। ऑलमोस्ट 702 रुपये के आसपास मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया था। उसके बाद वापस से कभी इस स्टॉक के अंदर री एंट्री नहीं की। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने अगर बाइंग करके रखी है तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। अब यहाँ पर आपको दो चैनल फॉर्म करते हुए देखने को मिल रहा होगा जिसके अंदर स्टॉक कंटिन्यूअसली मूव कर रहा है। अब ये चैनल का इंपॉर्टेंस तो आप देख करके समझ ही गए होंगे कि स्टॉक कंटिन्यूअसली इस चैनल के अंदर मूव तो कर रहा है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ना तो ये जो अपर रेंज है इसको ब्रेक करते हुए जा रहा है, ना ये जो लोअर रेंज है इसको ब्रेक करते हुए जा रहा है। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि स्टॉक अभी नीचे आ रहा है और ये जो लोअर रेंज है यहाँ पर वापस से आपको बाइंग देखने को मिलती है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर यहाँ पर बाइंग नहीं देखने को मिलती है और हम लोग किसी वजह से इस वाले एरिया को, ये जो एरिया है इस वाले एरिया को ब्रेक करके नीचे निकल जाते हैं, तब आपका जो स्टॉक है वो एक रिस्क के कैटेगरी में चला जाएगा। अब ये रिस्क की कैटेगरी वाला लेवल आपको मैं बता देता हूँ। आप चाहो तो अपने स्टॉप लॉसेस को, जिनके प्रॉफिट बन रहे हैं वो चाहे तो अपने स्टॉप लॉसेस को 650 रुपीज़ के नीचे लगा करके चल सकते हैं। अगर 650 के नीचे डेली बेसिस पे आपको क्लोजिंग देखने को मिलती है तब आप यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स को बुक करके निकल सकते हो। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ ये ध्यान रखना है कि 650 के नीचे आपको क्लोजिंग देखने को मिलनी चाहिए, तभी आप इस स्टॉक में से एग्जिट करना। अदरवाइज 650 एक ऐसा लेवल है जहां पर काफ़ी अच्छा खासा डिमांड देखने को मिलेगा। इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर डिमांड देखने को नहीं मिलता है तब आपको इसके नीचे निकलने के बाद एग्जिट करने के बारे में प्लान कर लेना है। अब एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि जिन लोगों को 650 का रिस्क नहीं लेना है, जिन लोगों ने ऑलरेडी नीचे के लेवल से होल्ड किया हुआ है, जिन्होंने 340 के लेवल से भी होल्ड किया हुआ है, वो चाहे तो थोड़ा सा रिस्क और प्ले कर सकते हैं और वो चाहे तो ये जो 600 रुपये का लेवल है यहाँ तक भी होल्ड करके चल सकते हैं। 600 रुपये का लेवल कोई खास इंपॉर्टेंट लेवल नहीं है। अगर 650 रुपये के नीचे हम लोग ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं, हम लोग सीधे 602 रुपये पर देखने को पाएंगे स्टॉक को, और वो भी लोअर सर्किट लगते हुए। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इस स्टॉक के अंदर वापस जो सबसे इंपॉर्टेंट बेस की बात की जाए तो स्टॉक एक बेस बना करके चल रहा है और ये जो बेस आपको देखने को मिल रहा है ये 551 रुपीज़ का है, 551 रुपये का बेस है। अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तो आप इस प्राइस पर आने के बाद एंट्री बना सकते हो। ये जो पॉइंट है ये एक एंट्री पॉइंट है। यहाँ पर रेड कलर की लाइन मैंने मार्क कर रखी है, लेकिन ये हमारा एक बेस लाइन है। यहाँ पर आप एंट्री बना सकते हो और यहाँ पर आप एक न्यू एंट्री बना सकते हो, न्यू एंट्री। लेकिन अगर आप इस जगह पर नई एंट्री बनाते हो तो आपको स्टॉप लॉस भी लगाना पड़ेगा और आपके स्टॉप लॉसेस छोटे स्टॉप लॉस होंगे, टारगेट बड़े होंगे। 474 रुपीज़ का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर आप रिस्क ले सकते हो तो आप थोड़ा सा और रिस्क प्ले कर लेना, लेकिन ये ध्यान रखना कि 474 के नीचे अगर स्टॉक निकल जाता है तब आप इस स्टॉक के अंदर कोई नई पोजीशन ऐड मत करना। अब यहाँ पर दोस्तों जो इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा है वो तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, लेकिन एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ पर बाइंग आती है और स्टॉक यहाँ से घूम करके ऊपर जाने लगता है तब आपको जो एंट्री बनानी है वो यहाँ बीच में कहीं मत बना लेना, ट्रैप हो सकते हो। ये हो सकता है कि स्टॉक इस लेवल से लेकर के, ये जो लेवल आप यहाँ पर देख रहे हो, जो लाइन में मार्क कर रहा हूँ, इस लेवल के अंदर स्टॉक आपको ट्रैप करने की कोशिश कर सकता है। इस रेंज के अंदर अगर स्टॉक इस तरह से ट्रैवल करता है तो आप ट्रैप हो जाओगे और फिर आपको वेट करना पड़ेगा थोड़े लंबे समय तक के लिए। हो सकता है कि आपको 16 सितंबर या पूरा सितंबर मंथ इसी एरिया में कंसोलिडेट करके बिताना पड़े। लेकिन यहाँ पर आपके लिए एक और ध्यान देने वाली चीज़ है कि अगर स्टॉक का प्राइस एक रेंज के ऊपर निकल जाता है तब आप यहाँ पर फ्रेश एंट्री बना सकते हो। अब ये फ्रेश एंट्री बनाने वाला जो रेंज है दोस्तों वो है 756 रुपीज़ का। 756 रुपीज़ के ऊपर अगर स्टॉक निकलना स्टार्ट करता है और यहाँ पर जो आप नीचे वॉल्यूम देखते हो, ये वॉल्यूम अगर आपको इंक्रीज होते हुए देखने को मिलता है तब आप 756 रुपये के ऊपर एंट्री बना सकते हो। और यहाँ से आपका जो सेकंड नेक्स्ट टारगेट होगा वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। अब टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट हम लोग इस स्टॉक के अंदर 872 रुपीज़ का देखने वाले हैं। सेकंड टारगेट हम लोग इस स्टॉक के अंदर 924 रुपीज़ का देखने वाले हैं और इसके बाद थर्ड टारगेट इस स्टॉक के अंदर 1024 का हम लोग देखने वाले हैं। अब ये तीन टारगेट हैं। अब इन तीनों टारगेट का आपको मैं अगर टाइम की बात करें तो टाइम भी यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। ये वैसे जो एंट्री बताई है मैंने, ये स्विंग के टारगेट्स बताए हैं। अब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के टारगेट्स थोड़े से बड़े हो सकते हैं। अब अगर जिस तरह से स्टॉक कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है, अगर मैं शॉर्ट टर्म की बात करूँ तो शॉर्ट टर्म से लेकर के लॉन्ग टर्म का अगर आपका व्यू है तो इस स्टॉक के अंदर पैसे तो बहुत शानदार बनेंगे, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको इस स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा अलर्ट होकर के ट्रेड लेना है।
अगर आपकी एंट्री है तो आप टाइमली प्रॉफिट बुक करते रहिए, अदरवाइज सर्किट वाला गेम इस स्टॉक के अंदर जिस दिन चालू हो गया ये स्टॉक वापस से आपको 397 रुपीज़ के आसपास स्लिप होते हुए देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसके अंदर जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है, बहुत ध्यान से नोट करो, जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो बहुत ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 88% प्रमोटर की होल्डिंग है। अगर प्रमोटर्स अपना शेयर, एक चीज़ आपको पता ही होगा कि प्रमोटर्स को अपनी होल्डिंग 75% की रखनी होती है और प्रमोटर्स की होल्डिंग इस स्टॉक के अंदर कितनी देखने को मिल रही है, 88% की। तो असली पैसा किनका बनेगा? प्रमोटर्स का बनेगा। पब्लिक जिन्होंने यहाँ पर पैसा बनाया वो प्रॉफिट बुक करते हैं या नहीं बुक करते हैं, लेकिन जिस दिन प्रमोटर्स पैसा बुक करना स्टार्ट करेंगे इनके तो शानदार प्रॉफिट बन ही रहे होंगे। अब हम लोग आ जाते हैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के टारगेट के ऊपर। तो शॉर्ट टर्म का टारगेट हम लोग इस स्टॉक के अंदर 1200 रुपये का एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। वहीं दोस्तों इस स्टॉक के अंदर शॉर्ट टर्म का सेकंड टारगेट 1313 रुपये का है और थर्ड टारगेट 1502 रुपये का है। अब ये शॉर्ट टर्म का टारगेट है, ध्यान रखिएगा। लॉन्ग टर्म का टारगेट भी यहाँ नीचे मेंशन कर देता हूँ मैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये स्टॉक इसी तरह से कंटिन्यू परफॉर्म करता रहता है तो बहुत जल्द हम लोग इस स्टॉक को 3500 रुपये से लेकर के 4500, 4500 रुपये की रेंज तक भी ट्रेड करते हुए देख पाएंगे। आपका क्या विचार है adani wilmar के बारे में, आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं तो आपने किस प्राइस पर इस स्टॉक को बाय किया है वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।